देखो यार, Bollywood का 2022 एकदम हाउसफुल के अक्षय कुमार की तरह गुजरा है, बट 2022 Pathaan मूवी को देख के लगता है कि हाँ बहुत अच्छा होने वाला है। कई सारी ऐसी मूवीज आने वाली हैं, भले वो रीमेक हैं बट बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाई गई हैं। उसके अलावा कई सारी ऐसी मूवीज़ हैं जो लग रहा है कि हाँ Bollywood को एक वापस से अपने स्टैंडर्ड पे लेके आएंगी। नंबर पाँच की मूवी है जिसका नाम है Tujhoothimainmakkar. ये मूवी श्रद्धा कपूर और रणबीर कपूर की पहली मूवी है जो ये लोग एक साथ कर रहे हैं। ये मूवी एक रोमांटिक कॉमेडी मूवी होने वाली है। इसके डायरेक्टर का नाम है लव रंजन, जिन्होंने ऑलरेडी सोनू की टीटो की स्वीटी जैसी मूवी बनाई है और वो भी बहुत बेहतरीन मूवी थी। कुछ वैसे ही मूवी ये भी होने वाली है जिस थोड़ी सी हट के स्टोरी है, दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते, अब एक दूसरे का काट रहे हैं, अब कौन किसका काटता है मूवी के एंडिंग में आपको पता चली जाएगा। एक बेहतरीन मूवी होने वाली है जो कि आठ मार्च को रिलीज होगी। ये मूवी भी अच्छा खासा कलेक्शन कर सकती है। नंबर चार पे है मूवी भोला, जो कि अजय देवगन के डायरेक्शन में बनी हुई एक खतरनाक फिल्म होने वाली है। वैसे ये रीमेक है मूवी कैथी का, जो कि ऑलरेडी बहुत अच्छी मूवी है, मैंने देखी भी है, बट इसका trailer देखने के बाद एक चीज़ तो समझ में आई है कि हाँ स्टोरी तो सेम टू सेम वही होने वाली है, बट डायरेक्शन मूवी का टोटली डिफरेंट होने वाला है और एक बहुत ही ऊपर लेवल की आपको मूवी मिलने वाली है। अब अगर ये बोलो कि अजय देवगन तो एक्टर है, उनका डायरेक्शन कितना अच्छा होगा, बट भाई अगर आपने मूवीज देखी होंगी अजय देवगन के डायरेक्शन की तो वो काफी अच्छी मूवीज बनाते हैं। रनवे थर्टी फोर अगर आपने देखी होगी, भले ही वो हिट नहीं हुई क्योंकि इतना ज्यादा निगेटिविटी है Bollywood के लिए, बट बट वो मूवी काफी अच्छी थी। मैंने मूवी देखी, मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई। और ये बात भी नहीं पता है कि कितनी ज्यादा निगेटिविटी है रीमेक मूवीज के लिए Bollywood में, इसीलिए भले ही ये कॉपी है but scene to scene copy नहीं है। आप trailer देखो तो टोटल मूवी आपको डिफरेंट लगेगी। मूवी की स्टोरी भले आपको सेम लगे बट मूवी टोटली डिफरेंट होने वाली है। इसके साथ ही अभिषेक बच्चन भी इस मूवी में है जो कि विलन का किरदार निभा रहे हैं और उनका छोटा सा रोल होने वाला है बट दमदार रोल होने वाला है। ये मूवी 30 मार्च को रिलीज होने वाली है। अगर अच्छे से बनाई होगी तो ये मूवी Pathaan का रिकॉर्ड तोड़ सकती है। आपको क्या लगता है इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताना। नंबर तीन पे है Salman Khan की मूवी किसी का भाई किसी की जान, जो एक टाइम पे कभी ईद कभी दिवाली नाम से रिलीज होने वाली थी। अब इस मूवी में सब कुछ अच्छा है। मूवी का trailer आया है वो भी लोगों को पसंद आया है, भाईजान का स्टाइल भी पसंद आ रहा है, काफी टाइम के बाद लौट रहे हैं क्योंकि Shahrukh Khan, Salman Khan, आमिर खान सबकी बत्ती गुल थी, सभी की पिक्चरें फ्लॉप हो रही थी, बट Shahrukh Khan ने तो अपना झंडा गाड़ दिया, आमिर खान तो बर्बाद हो चुके हैं। अब Salman Khan की बारी है, या तो हिट होंगे या तो बर्बाद। अब इस मूवी के साथ बहुत सारी उम्मीदें हैं Salman Khan की भी, उनके फैंस की भी, बट सिर्फ एक ही चीज है जो इस मूवी को बर्बाद कर सकती है, वो है इस मूवी के डायरेक्टर फरहाद सामजी। भैया जिसने भी इनकी पिक्चर ही देखी है ना उनको पता है ये कैसे डायरेक्टर हैं। अब Salman Khan से सब यही बोल रहे हैं कि आपको यही मिले थे। बहरहाल जो भी हो, मूवी का trailer अच्छा खासा है, लोगों को Salman Khan का लुक पसंद आया है, डायलॉग भी अच्छे लग रहे हैं उनके। प्लस इस मूवी में कई सारे south के एक्टर्स भी हैं जो कोलैब कर रहे हैं Salman Khan के साथ। अब जब मूवी रिलीज होगी तभी पता चलेगा ये कितना कलेक्शन करने वाली है। बट जो भी हो, Salman Khan के फैंस के लिए तो ट्रीट बनती है। Number two is Adipurush. Director Om Raut के डायरेक्शन में बनने वाली ये मूवी हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मूवी हो सकती है 2023 की, क्योंकि इसमें प्रभास स्टार है और भगवान राम के ऊपर बनी है यह मूवी। अब इसका teaser आया था, लोगों ने जम के मजे लिए थे इसके, क्योंकि इतनी ज़्यादा हाइप ऑलरेडी इस मूवी की थी, adipurush adipurush adipurush। बट जब teaser आया ना, सच्ची में कह रहा हूँ, हंसी आई teaser देख के जब फर्स्ट टाइम मैंने पूरे एक्साइटमेंट के साथ देखी, वही हालत सबकी हुई। बट उसी चीज़ को समझते हुए इन्होंने वापस से एक ब्रेक लिया है, 100 करोड़ रुपए और खर्च कर रहे हैं। अब दोबारा ये मूवी रिलीज होने वाली है एक नए एक्सपीरियंस के साथ, कुछ बदलाव करके। अब अगर इन्होंने अच्छी खासी चेंजेस करी होगी तो ये 2023 की सबसे बड़ी मूवी होगी, नहीं तो फिर 2023 की सबसे ज़्यादा मज़े लेने वाली मूवी बनेगी। और नंबर वन पे है रणबीर कपूर की नई आने वाली मूवी animal. अब इसके डायरेक्टर जिन्होंने अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह जैसी मूवीज़ बनाई है, उन्होंने ये बोला है कि ये मूवी बहुत ही ज़्यादा बड़े लेवल पर रिलीज़ की जाएगी और बहुत ज़्यादा खून खराबे वाली मूवी होगी ये। वैसे मूवी का जब नाम ही animal है तो खून खराबा तो होगा ही उसमें। बाकी रणबीर कपूर का लुक बहुत ज़्यादा खतरनाक मूवी में। आपको इस मूवी में रणवीर के साथ रश्मिका मंदाना दिखेंगी, बॉबी देओल दिखेंगे, अनिल कपूर दिखेंगे। ओवरऑल मूवी बहुत ज़्यादा खतरनाक है। एक छोटी सी क्लिप आपको दिखाता हूँ इस मूवी की। ये मूवी 11 अगस्त 2023 को रिलीज़ होने वाली है। और सच्ची बता रहा हूँ भाई, अगर जैसा इन्होंने बोला है वैसे इस मूवी को बना ले गए होंगे ना, तो सुपर डुपर हिट होने वाली है ये मूवी। आपको मैंने 5 फिल्में बताई, अब इसमें से आपको कौन ज़्यादा बेटर लगती है या कौन ज़्यादा ब्लॉकबस्टर मूवी होगी, Pathaan की रिकॉर्ड कौन तोड़ सकती है, कमेंट करके ज़रूर बताना। अगले वीडियो में आपको एक नई सीरीज़ बताऊंगा जिसमें अगली 5 फिल्में बताऊंगा Bollywood की जो ब्लॉकबस्टर साबित हो सकती हैं, जिसमें गदर भी एक मूवी है।